दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं भारत के राष्ट्रीय चिन्ह, जिसमें हम आपको भारत के राष्ट्रीय चिन्हों के बारे में विवरण सहित बताएँगे। तो भारत के सभी राष्ट्रीय चिन्हों के बारे में जानने के लिए देखिए पूरा वीडियो। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा। हमारा राष्ट्रीय ध्वज तीन रंगों से बना है, इसलिए हम इसे तिरंगा भी कहते हैं। इसमें सबसे ऊपर गहरा केसरिया, बीच में सफ़ेद और सबसे नीचे गहरा हरा रंग बराबर अनुपात में है। शीर्ष में गहरा केसरिया रंग देश की ताकत और साहस को दर्शाता है। बीच में स्थित सफ़ेद पट्टी धर्म चक्र के साथ शांति और सत्य का संकेत है। हरा रंग देश के शुभ विकास और उर्वरता उर्वरता को दर्शाता है। ध्वज को साधारण भाषा में झंडा भी कहा जाता है। झंडे की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दो अनुपात तीन है। सफ़ेद पट्टी के केंद्र में गहरा नीले रंग का चक्र है, जिसका प्रारूप अशोक की राजधानी सारनाथ में स्थापित सिंह के शीर्ष फलक के चक्र में दिखने वाले चक्र की भांति है। चक्र की परिधि लगभग सफ़ेद पट्टी की चौड़ाई के बराबर है। चक्र में 24 तिल्लियाँ हैं। राष्ट्रीय ध्वज का डिज़ाइन 22 जुलाई उन्नीस को भारत के संविधान द्वारा अपनाया गया था। वर्ष 1931 ध्वज के इतिहास में एक यादगार वर्ष है। तिरंगे ध्वज को हमारे राष्ट्रीय ध्वज के रूप में अपनाने के लिए एक प्रस्ताव पारित पारित किया गया। यह ध्वज को जो वर्तमान स्वरूप का पूर्वज है, केसरिया सफ़ेद और मध्य में गांधी जी के चलते हुए चरखे के साथ था। यह सन 1931 में पहली बार फहराया गया था। भारत के राष्ट्रीय ध्वज की अभिकल्पना पिंगली वेंकैया ने की थी तथा इन्होंने ही सबसे पहले इसका प्रारूप तैयार किया था। राजकीय प्रतीक अशोक चिन्ह। भारत का राष्ट्र चिन्ह सारनाथ स्थित अशोक के सिंह स्तंभ की स्तंभ की अनुकृति है, जो सारनाथ के संग्रहालय में सुरक्षित है। भारत सरकार ने यह चिन्ह 26 जनवरी 1950 को अपनाया। मूल स्तंभ में शीर्ष पर चार सिंह है, जो एक दूसरे की ओर पीठ किए हुए हैं। फलक के नीचे मुंडकोपनिषद का सूत्र सत्यमेव जयते देवनागरी लिपि में अंकित है, जिसका अर्थ है सत्य की ही विजय होती है। एक ही पत्थर को काटकर बनाए गए इस सिंह स्तंभ के स्तंभ के ऊपर धर्म चक्र रखा हुआ है। राष्ट्रीय पशु बाघ। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ पैंथेरा टाइग्रिस लिनायस पीले रंगों और धारीदार लोमचर्म वाला एक पशु है। राजसी बाघ, तेंदुआ, धारीदार जानवर आदि इसके नाम है। अपनी शालीनता, दृढ़ता, फुर्ती और अपार शक्ति के लिए बाघ को राष्ट्रीय पशु कहलाने का गौरव प्राप्त है। इसकी आठ प्रजातियों में से भारत में पाई जाने वाली प्रजाति को रॉयल बंगाल टाइगर के नाम से जाना जाता है। भारत के अतिरिक्त यह नेपाल, भूटान और बांग्लादेश जैसे पड़ोसी देशों में भी पाया जाता है।
राष्ट्रीय पक्षी मोर। मोर के अद्भुत सौंदर्य के कारण ही भारत सरकार ने 26 जनवरी उन्नीस को इसे राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया। भारतीय जनमानस के मन में बसा और आस्थाओं से रचा बसा पक्षी मोर पाओ क्रिस्तातुस भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। इसकी दो प्रजातियाँ हैं, नीला या भारतीय मोर, जो भारत और श्रीलंका में पाया जाता है। दूसरा है हरा या जावा का मोर, जो म्यांमार से जावा तक पाया जाता है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल, जिसका वैज्ञानिक नाम है नेलम्बो न्यूसीपेरा गार्टन। यह एक पवित्र पुष्प है तथा भा, प्राचीन भारतीय काल और पुराणों में इसका महत्वपूर्ण स्थान है। प्राचीन काल से ही इसे भारतीय संस्कृति में शुभ प्रतीक माना जाता है। भारत का राष्ट्रीय पेड़ बरगद है। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद, जिसका वैज्ञानिक नाम है फाइकस बेंगालेंसिस है। बरगद का वृक्ष घना और फैला हुआ होता है। इसकी शाखाएँ दूर दूर तक फैली तथा जड़ें गहरी होती है। इतनी गहरी जड़ें किसी और वृक्ष की नहीं होती। भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन। स्वर्गीय कवि रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा संक्षिप्त जन गण मन के नाम से प्रख्यात शब्दों और संगीत की रचना भारत का राष्ट्रीय गान है। ऐसी स्तुति या गान जो राष्ट्र प्रेम की भावना अभिव्यक्त करता हो तथा शासकीय रूप से आधिकारिक राष्ट्रगान के रूप में स्वीकृत हो स्वीकृत हो, जनसाधारण में लोकप्रिय हो, राष्ट्रगान के रूप में वर्णित किया जाता है। जन गण मन की गायन अवधि बावन सेकंड है। संक्षिप्त में वर्णित किया जाता है, जन गण मन की गायन अवधि लगभग 20 सेकंड है। संविधान सभा ने जन गण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में 24 जनवरी 1950 को अपनाया था। इसे सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। भारत के राष्ट्रीय गान में पूरे पाँच पद है। राष्ट्रीय नदी गंगा। भारत की सबसे महत्वपूर्ण नदी गंगा राष्ट्रीय नदी है, जो भारत और बांग्लादेश में मिलकर 2510 किमी की दूरी तय करती हुई उत्तरांचल में हिमालय से लेकर बंगाल की खाड़ी के सुंदरवन तक विशाल भूभाग को सींचती है। गंगा देश की प्राकृतिक संपदा ही नहीं जन जन की भावनात्मक आस्था का आधार भी है। राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा डॉल्फिन। गंगा डॉल्फिन भारत की राष्ट्रीय जलीय जीव है। डॉल्फिन की दो प्रजातियाँ हैं, यह भारत, बांग्लादेश तथा नेपाल में पाई जाती है। गंगा डॉल्फिन सभी देशों के नदियों के जल, मुख्यतः गंगा नदी में तथा सिंधु नदी, डॉल्फिन सिंधु नदी के जल में पाई जाती है।
राष्ट्रीय पंचांग, राष्ट्रीय शाखे। शक संवत या राष्ट्रीय शाखे भारत का राष्ट्रीय पंचांग है। यह 78 वर्ष ईसा पूर्व प्रारंभ हुआ था। 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को इसे आधिकारिक रूप से विधिवत अपनाया गया। माना जाता है कि 500 ईसा पूर्व ईसा के उपरांत संस्कृत में लिखित सभी ज्योतिष शास्त्रीय ग्रंथ शक संवत का प्रयोग करने लगे। इस संवत का यह नाम क्यों पड़ा, इस विषय में विभिन्न मत हैं। इसे कुषाण राजा कनिष्क ने चलाया या किसी अन्य ने, इस विषय में अंतिम रूप से कुछ भी कहा जा सकता है, कुछ भी नहीं कहा जा सकता। निम्नलिखित सरकारी परियोजनाओं के लिए इस पंचांग को अपनाया गया, जिसमें से है भारत का राजपत्र, आकाशवाणी द्वारा समाचार प्रसारण, भारत सरकार द्वारा जारी कैलेंडर और लोक सदस्यों को संबोधित सरकारी सूचनाएँ। भारत का राष्ट्रीय गीत। बंकिम चंद्र चटर्जी ने वंदे मातरम गीत की संस्कृत में रचना की। यह भारत का राष्ट्रीय गीत है। श्री अरविंद ने इस गीत का अंग्रेजी में और आरिफ मोहम्मद खान ने इसका उर्दू में अनुवाद किया है। यह स्वतंत्रता की लड़ाई में लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत था। वह पहला राजनीतिक अवसर जब इस गीत को गाया गया अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन था। इसका प्रथम पद इस प्रकार है। वंदे मातरम वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम सस्य श्यामलम मातरम वंदे मातरम। राष्ट्रीय फल आम। आम मैंगीफेरा इंडिका भारत का राष्ट्रीय फल है। विश्व के उष्णकटिबंधीय क्षेत्र का एक महत्वपूर्ण फल है। उष्णकटिबंधीय देशों में आम बड़े पैमाने पर पैदा होते हैं। आम को पूर्वी एशिया, म्यांमार और भारत के असम राज्य का स्थानीय फल माना जाता है। आम एक गुद्देदार फल है जिसे पकाकर खाया जाता है या कच्चा होने पर इसे अचार आदि में इस्तेमाल किया जाता है। इस रसदार फल में विटामिन सी तथा विटामिन डी का एक समृद्ध स्रोत है। राष्ट्रीय खेल हॉकी। भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है। हॉकी का प्रारंभ 4000 वर्ष पूर्व ईरान में हुआ था। इसके बाद बहुत से देशों में इसका आगमन हुआ। हॉकी को भारत में विशेष सम्मान मिला और यह राष्ट्रीय खेल बना। हमारे देश में इसका प्रारंभ 100 वर्षों से पहले हुआ था। 11 खिलाड़ियों के दो विरोधी दलों के बीच मैदान में खेले जाने वाले इस खेल में प्रत्येक खिलाड़ी मारक बिंदु पर मुड़ी हुई एक छड़ी का इस्तेमाल कर एक छोटी व कठोर गेंद को विरोधी दल के गोल में मारने के लिए करता है। बर्फ में खेले जाने वाले इसी तरह के एक खेल को आइस हॉकी से भिन्नता दर्शाने के लिए इसको मैदानी हॉकी कहते हैं।
राष्ट्रीय मुद्रा, भारतीय रुपया। भारतीय रुपये का प्रतीक चिन्ह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आदान प्रदान तथा आर्थिक संबलता को परिलक्षित कर रहा है। रुपये का चिन्ह भारत के लोकाचार का भी एक रूपक है। रुपये का यह नया प्रतीक देवनागरी लिपि के र और रोमन लिपि के अक्षर आर को मिलाकर बना है, जिसमें एक क्षैतिज रेखा भी बनी हुई है। यह रेखा हमारे राष्ट्रध्वज तथा बराबर के चिन्ह को प्रतिबिंब करती है। भारत सरकार ने 15 जुलाई 2010 को इस चिन्ह को स्वीकार कर लिया है। यह चिन्ह भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मुंबई के post graduate designer Shri D Uday Kumar ने बनाया है। भारत के राष्ट्रीय दिवस, स्वतंत्रता दिवस, गांधी जयंती और गणतंत्र दिवस को भारत के राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। स्वतंत्रता दिवस हर साल 15 अगस्त के दिन मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीयों को ब्रिटिश शासन से आज़ादी मिली थी। 26 जनवरी 1950 को भारत को अपना संविधान प्राप्त हुआ था, इसीलिए इस दिन को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। हर साल 2 अक्टूबर को गांधी जयंती मनाई जाती है, क्योंकि इसी दिन गांधी जी का जन्म हुआ था। सभी राष्ट्रीय दिवस को राजपत्रित अवकाश के रूप में पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है। सामान्य ज्ञान एवं सामान्य विज्ञान के अन्य वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें। GK Abhi. धन्यवाद।